नमस्कार, ABC News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नेहा। मुख्यमंत्री yogi adityanath आज बरेली दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वो शहरवासियों को 3,405 करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात देंगे। इसमें 2,700 करोड़ की सत्तावन परियोजनाओं का शिलान्यास और 705 करोड़ के विकास कार्यों का लोकार्पण शामिल है। सीएम शहर के कानून व्यवस्था और विकास कार्यों की समीक्षा भी करेंगे। सीएम के कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री सुबह लखनऊ के मौसी एयरपोर्ट से राजकीय विभाग से उड़ान भरकर बरेली के त्रिशूल एयरबेस पहुंचेंगे। सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट पर हेलीकॉप्टर से शाहजहांपुर के ढकिया परवेशपुर रवाना होंगे। ददरौल विधायक स्वर्गीय मानवेंद्र सिंह के आवास पहुंचकर उन्हें श्रद्धांजलि देंगे और इसके बाद मुख्यमंत्री शाहजहांपुर से हेलीकॉप्टर से दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर bareilly police लाइन पहुंचेंगे, जिसके बाद बरेली क्लब मैदान में विकास योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। सीएम योगी दोपहर ढाई बजे से विकास भवन में मंडलीय समीक्षा बैठक करेंगे और शाम चार बजकर पांच मिनट पर वन मंत्री डॉक्टर अरुण कुमार के आवास पर पहुंचेंगे और शाम साढ़े चार बजे इंडोर स्टेडियम का लोकार्पण करेंगे। वहीं शाम चार बजकर पचपन मिनट पर रामायण वाटिका में हनुमान प्रतिमा का अनावरण करेंगे और इसके बाद रामगंगानगर आवासीय योजना से रवाना होकर त्रिशूल एयरबेस पहुंचकर लखनऊ के लिए रवाना होंगे। तो कानून व्यवस्था देखेंगे, हनुमान प्रतिमा का सीएम करेंगे अनावरण। आज बरेली दौरे पर हैं cm yogi adityanath और सीएम योगी का बरेली दौरा, जिसको लेकर आप देख रहे हैं कि किस तरीके से तैयारियां पूरी की जा रही हैं। तीन हजार चार सौ करोड़ करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात देंगे। 705 करोड़ की विकास कार्यों का लोकार्पण इसमें शामिल है और सीएम शहर की कानून व्यवस्था और विकास कार्यों की इस दौरान समीक्षा भी करेंगे और उनके दौरे को लेकर वहां प्रशासन भी मुस्तैद और पूरी तैयारियां की जा रही हैं cm yogi adityanath के आगमन को लेकर और इसके बाद वो वहां पर जनसभा भी करेंगे। तो cm yogi adityanath दोपहर ढाई बजे से विकास भवन में मंडलीय समीक्षा बैठक करेंगे और शाम चार बजकर पांच मिनट पर वन मंत्री डॉक्टर अरुण कुमार के आवास पर वो पहुंचेंगे और शाम साढ़े चार बजे इंडोर स्टेडियम का लोकार्पण करेंगे और शाम चार बजकर पचपन मिनट पर रामायण वाटिका में हनुमान प्रतिमा का अनावरण करेंगे।